पंजाब में लौ एंड ओर्डर की स्थिती दिन प्रती दिन बद से बत्तर होती जा रही है जिसके चलते पुरानी रंजिश के तहट अमरिस्थर में एक 23 वर्षिये नौजवान की तेज दारत्यारों से हत्या के बाद या मुद्दा काफी गर्माता हुआ नजर आ रहा है कि उनके बेटे को कोई व्यक्ति जान से मानने की धमकिया दे रहा है लेकिन पुलिस ने इस तरफ कोई ध्यान नहीं दिया जिस कारण उनके बेटे की जान गई है उन्होंने कहा कि अगर पुलिस ने पहले ही उक्तव्यक्ति को ग्रिफतार किया होता तो शायद आज उनका बेटा जिंदा होता वहीं दूसरी तरफ पुलिस अदिकारी बल्विंदर सिंग घटना स्थल का जायजा लेने पहुंचे इस दुरान उन्होंने कहा कि पारिवारिक सदस्यों की और से जो भी बेयान दर्ज करवाई जाएंगे उसी के अधार पर कारेवाही की जाएगी फिलहाल उन्होंने अरोपियों का नाम बताने से साफ इंकार कर दिया अमनी सर से हल चल के लिए सुनील खोसला की रिपोर्ट जिन आम में खते काम करदी ठीक हैं और से पर रूफते कि मुटियां गेला से जिन्ने कातल की गता वके तीम एक आशू एक लंकी लंकी ते जिननों वड़िया ही ओ मुंडार ठीक एक तीनडा निशान सारे पांच छे जाने हैंगे मुंडे जिनने मेरे परादा कदल कीता कल्ला कल्ला मेरा पराही तो तीजना मेटर हैगा नारीज अजे रीके जानगे वही पटे देने हैंगे अपने जीज परादा की कारी जाने है पोसे लेड को आई हमाई कारी है जाने मुखे तखिकात करें कारें शी और सब्सक्राइब जानाल आज आधा डेड़ बड़ी चाटी उसको गदिए पहला उसमाद आई को जीए